दोस्तों, अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले और बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल नहीं भूले, ताकि मेरा प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। Indian Gardening चैनल में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप अमरूद का पौधा लगाए हैं या बाज़ार से ख़रीद के इस बरसात के मौसम में आप अमरूद खाते हैं तो इस वीडियो को आप ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि शायद इस वीडियो को देख लेने के बाद आप बाज़ार से पका हुआ अमरूद खरीदना ही छोड़ देंगे। चलिए दोस्तों, आज मैंने एक पेड़ का चुनाव किया है जिसके नीचे बहुत सारे ये अमरूद के फल पक के गिरे हुए हैं और आज मैं दिखाने वाला हूं एक ऐसा सच जिसे देख करके आप हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, ये एक पका हुआ अमरूद को मैंने उठाया है जो कि बाहर से पूरी तरह से ठीक है और शायद बहुत सारे लोग डायरेक्ट इसे खाना ही शुरू कर देते हैं। तो चलिए आज इन अंदर के इसके सच्चाई को हम दिखाते हैं कि क्या होता है बरसात के मौसम में अमरूदों के साथ। दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख ही गया होगा, जैसे ही मैंने इस अमरूद को तोड़ा तो आपको अंदर बहुत सारे कीड़े रेंगते हुए नज़र आ गए होंगे। ये छोटे-छोटे सफ़ेद रंग के कीड़े ये किसी भी फल में आसानी से लग जाते हैं। ये अमरूद के अलावा आम, लीची वगैरह में भी आपको देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों, कीड़े लगने की समस्या सिर्फ नीचे गिरे हुए अमरूदों पे नहीं है, बल्कि पेड़ पे लगे हुए जितने भी पके अमरूद हैं उनमें भी कीड़े लगे हुए हैं। तो यदि आप पके हुए अमरूद खा रहे हैं तो आप सीधे उसे काट के न खाएं, बल्कि उसे चाकू से काट के पहले देख लें, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लें और यदि उसमें कीड़े नहीं हैं तब उसे आप खाएं, क्योंकि खाते वक्त इन्हें स्वाद से भी इनका पता नहीं चल पाता है और आप कीड़े खा जाते हैं, जिससे आपको कई गंभीर बीमारियां भी हो सकती है। दोस्तों, यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कि बहुत से लोग कीड़े को देख करके वो ये मान लेते हैं कि मेरी अमरूद की प्रजाति ही ख़राब है या यहाँ की मिट्टियाँ ही ख़राब है, जिसके कारण फलों में कीड़े लग जाते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि फल में कीड़े लगने के मुख्य दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण ये कि जब आपके पौधों में फल आते हैं तो उस पर मक्खियाँ लगनी शुरू हो जाती है और वो पकने से पहले ही मक्खियाँ उसे चाटना शुरू कर देती है। उसे चाटने के कारण वो जगह काफ़ी मुलायम और नर्म हो जाता है और वो उसी पे अंडा दे करके चली जाती है। मक्खियों के अंडे इतने सेंसिटिव होते हैं कि वो अंडे से तुरंत कीड़े बनते हैं और वो फल में प्रवेश कर जाते हैं और बाहर का भाग पुनः बस छोटा सा एक काला दिखता है, बाकी ऊपर से कुछ नहीं पता चलता और वो कीड़े अंदर प्रवेश कर जाते हैं। और इस तरह जब वो पक जाएंगे तब तक उसके अंदर बहुत सारे कीड़े हो जाएंगे। दूसरे ये कारण होते हैं कि जहाँ पे आप पौधे लगाए हैं, यदि बगल से गंदी नाली वगैरह का निकास हो तो इसकी जो जड़ें हैं वो काफ़ी दूर तक जाती है और नालियों के में जो कीड़े हैं उससे इनको पानी मिलता है और वो पेड़ भी दूषित हो जाते हैं और इसके कारण उसके फल में बिना किसी बाहर के दाग धब्बों के ही अंदर में आपको कीड़े मिलने लगेंगे और फल पकेंगे तो उसमें कीड़े निश्चित तौर पे लगेंगे। तो दोस्तों, अब इसमें बात आती है कि इसके उपचार के लिए हम क्या करें। तो दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि यदि अप्रैल और मई के महीने में आपके जैसे ही अमरूद के पौधे पे फ्लावरिंग शुरू हो जाती है, उसी समय में आप उसकी जड़ के दो फीट बाहर बाहर आप उसकी अच्छी तरह से गुड़ाई कर लें। गुड़ाई किए गए मिट्टी के साथ आप 500 ग्राम नीम खली को अच्छी तरह से मिश्रित कर दें और उसके बाद उसमें पानी दे दें। इससे होगा ये कि नीम खली से पौधों को बहुत अच्छी तरह से खाद भी मिलेंगे, नाइट्रोजन भी उनको अच्छी मात्रा में मिलेंगी और नीम खली चूँकि काफ़ी तीखा होता है तो इसका प्रभाव पौधों और फलों पे भी होंगे। तो फलों को तीता होने के कारण उस पर मक्खियाँ नहीं लगेंगी और यदि वो लग के अंडे दे भी देते हैं तो वो अंडे उसमें विकसित नहीं हो पाएंगे। दोस्तों, इसके साथ ही आपके पौधों पे स्प्रे करना भी काफ़ी ज़रूरी होता है। तो जैसे ही पौधों में फूल आने शुरू हो जाते हैं, आप प्रति लीटर पानी में पाँच से दस मिलीलीटर आप उसमें नीम तेल मिला लें और साथ ही उसमें आधी चम्मच हैंड वॉश या कोई भी शैम्पू ले लें और आधे चम्मच आप उसमें बेकिंग सोडा मिला करके उसे अच्छी तरह से उसका एक घोल तैयार कर लें और उस घोल को आप प्रत्येक पंद्रह से बीस दिनों के अंतराल पे अपने पौधों पे स्प्रे करें ताकि अच्छी तरह से फूल, फल और पत्तियों पे उसकी एक लेयर बन जाए। तो इस तरह आपको पंद्रह से बीस दिनों के अंतराल पे यदि आप करते हैं तो उसमें किसी भी प्रकार के मक्खियों के साथ साथ कोई भी इंसेक्ट्स और किसी भी प्रकार के रोगों का भी आक्रमण नहीं होगा और आपके पौधे अच्छे रहेंगे। फूल गिरते होंगे तो फूल गिरने बंद हो जाएंगे और उसमें अच्छी तरह फल भी लगेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको बहुत अहम जानकारी दी। यदि ये जानकारी आपको अच्छा लगा हुआ हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यदि आपके मन में कोई सवाल या सुझाव होंगे तो प्लीज़ हमसे कमेंट करके पूछिएगा और ये जानकारी अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के बीच ज़रूर शेयर कीजिएगा। और यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं और पहली बार देख रहे हैं मेरा वीडियो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए लाता रहता हूं ऐसे ही बहुत जानकारी से भरा हुआ वीडियो। तो दोस्तों, मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।